नेक्स्ट है बेटा हमारा sum number third, factorise the following. ये भी सेम है, इसमें ट्राइनोमियल गिवन है तो आपने ट्राइनोमियल में से कॉमन फैक्टर जो है वो फाइंड आउट करना है, जैसे अभी हमने सेकंड में किया। तो एक दो पार्ट में इसका आपको बता देती हूँ। थर्ड का फर्स्ट पार्ट जैसे है एट एक्स की four minus six x cube y minus four x square. तो आप देखोगे सबसे पहले एट सिक्स और फोर का कॉमन फैक्टर क्या है, तो कॉमन फैक्टर इनका है टू, जो तीनों को डिवाइड कर रहा है। अब आप देखो y सिर्फ मिड टर्म के पास है, इन दोनों के पास नहीं है, तो y कॉमन फैक्टर नहीं आएगा। अब x की लोएस्ट पावर क्या है, टू, तो x की लोएस्ट पावर टू जो है वो कॉमन आ जाएगी। तो यहाँ पे क्या बचा, फोर, आप पढ़ सकते हो टू फोर जा एट होता है तो फोर रिमेनिंग, x की पावर टू बाहर है तो two inside, three into x और साथ में y और minus two, this is our factor. तो इसमें सिर्फ आपने कॉमन <clears throat> लेके इसको फैक्टर जो हैं वो बनाने हैं। एक पार्ट और देखेंगे इसका, second part, p raise to power four q raise to power four minus two p cube q cube minus p square q square. अब आप देखो इसमें टू सिर्फ मिडल टर्म के पास है तो कॉमन नहीं आएगा। अब p की lowest power is p square, q की lowest power is q square, common आ गई। यहाँ पे टू पावर कॉमन आ गई तो टू रिमेनिंग, यहाँ से टू बाहर चली गई तो वन वन पावर रिमेनिंग, यहाँ से कुछ भी नहीं बचा तो ओनली वन रिमेनिंग। जब हम इसको वन से मल्टीप्लाई करेंगे again we get the same term back. तो ऐसे आप सम नंबर थ्री जो है वो भी खुद करोगे। नेक्स्ट हम करेंगे इसका sum number four. Sum number four जो है फैक्टराइज द फॉलोइंग, इसमें हम यूज़ करेंगे कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड। देखिए कैसे करेंगे, बहुत ही इजी है। M square plus fourteen m plus forty nine. Completing the square जो है कैसे करेंगे बेटा, आपको मैंने एक फॉर्मूला लिखवाया हुआ है, ए प्लस बी का whole square which is equals to A square plus B square plus two A B. ठीक है, तो यही हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। देखिए पहले हम टर्म्स को रीअरेंज कर लेते हैं ताकि हमें फॉर्मूला लगाने के टाइम थोड़ी प्रॉब्लम ना हो। M square plus forty nine plus fourteen m. अब एम स्क्वायर को हम ऐसे लिख सकते हैं, फोर्टी नाइन किसका स्क्वायर है, सेवन का, और फोर्टीन एम को ब्रेक करेंगे तो two into m into seven. अब ये बन गया आपका ए स्क्वायर, इसको ब्रेक किया B square, two into A into B, A is M B is seven. ठीक है, तो आपने इसको इस फॉर्म में लिख लिया A square plus B square plus two A B. तो ये किसका स्क्वायर है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो A is M, B is seven, whole square. तो इसके फैक्टर्स क्या बन गए? M plus seven, m plus seven. एक बार फिर से इसको रिपीट कर रहे हैं। सबसे पहले हमने टर्म्स को अरेंज कर लिया, m square forty nine plus fourteen m, फिर हमने ब्रेक किया ए स्क्वायर फोर्टी नाइन सेवन का स्क्वायर बन गया। जब हमें ए स्क्वायर और बी स्क्वायर मिल गया, हम लिखेंगे two into A into B. तो ये किसकी एक्सपेंशन है? ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी इसके फैक्टर्स जो आ गए वो आ गए एम प्लस सेवन का स्क्वायर। स्क्वायर मतलब ये टर्म जो है वो टू टाइम्स आ रही है। तो this is the completing square method. ये कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड जो है वो है हमारा। अब हम एक दो इसकी और एग्जांपल्स देखते हैं। जैसे सेकंड देखते हैं, इसका सेकंड पार्ट देखिए बेटा, इसका सेकंड पार्ट है nine x square plus thirty x plus twenty five. तो पहले इसको हम ऐसे अरेंज कर लेते हैं, nine x square plus twenty five plus thirty x हम लास्ट में ले जाएंगे। अब नाइन किसका स्क्वायर है? थ्री का, और एक्स किसका? एक्स स्क्वायर। तो ये बन गया three x square, twenty five five का स्क्वायर है। This is our A, this is our B. अब यहाँ पे आ गया two into A into B. आप मल्टीप्लाई करोगे you will get thirty x. तो ये हमारा एक्सप्रेशन बन गया थ्री एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर। बहुत ही इजी है, सिर्फ आपको स्क्वायर कंप्लीट करने आने चाहिए कि किस किस का स्क्वायर बन रहा है। नेक्स्ट देखिए, sixteen x square one twenty one plus eighty eight x. Sixteen x जो है, एक्स स्क्वायर जो है वो फोर एक्स स्क्वायर का, वन ट्वेंटी वन इलेवन का स्क्वायर। अब ए और बी मिल गया तो two into A into B, जब आप मल्टीप्लाई करोगे you will get eighty eight x. तो ये फोर एक्स प्लस इलेवन का होल स्क्वायर। तो ऐसे आप बाकी के पार्ट्स जो है खुद करोगे। एक मैं माइनस वाला करवा रही हूँ इसका eighth part, sixteen a square minus twenty four a b plus nine b square. तो ये sixteen a square plus nine b square को मैंने पहले लिख लिया और minus twenty four a b को लास्ट में। अब सिक्सटीन ए स्क्वायर जो है वो फोर ए का स्क्वायर बन जाएगा, नाइन बी स्क्वायर जो है वो थ्री बी का स्क्वायर बन जाएगा। अब यहाँ माइनस है तो minus two into A into B, आप मल्टीप्लाई करके देख लो, you will get twenty four a b. अब आप देखो, अब ये हमारा फॉर्मूला बनेगा a square plus b square minus two a b. A जो है फोर ए है, बी जो है वो थ्री बी है। तो ये किसकी एक्सपेंशन थी? ए माइनस बी के होल स्क्वायर की। तो यहाँ अब माइनस वाला फॉर्मूला बनेगा four a minus three b का होल स्क्वायर। तो ऐसे ही आप माइनस वाला एक और पार्ट है, लास्ट पार्ट, वो आप खुद जो है वो ट्राई करोगे।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट है फैक्टराइज द फॉलोइंग एक्सप्रेशन ठीक है? इसमें क्या है, जब आपको एक्सप्रेशन जो है वो डिफरेंस ऑफ़ टू स्क्वायर्स दिया हो, ये दो नंबर्स के स्क्वायर का डिफरेंस है तो ये बहुत ही इजी है, बहुत इजी। एक फॉर्मूला हमने आपको लिखवाया था A square minus B square वाला, तो वो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे। Sum number five first part देखिए, nine x square minus sixteen y square. सबसे पहले तो आप इसको ब्रेक कर लो कि ये किसका स्क्वायर है, थ्री एक्स स्क्वायर और ये फोर वाई का होल स्क्वायर। अब आप देखिए ये हमारे पास ए स्क्वायर और बी स्क्वायर वाली फॉर्म बन गई, ये ए है और ये बी है। अब इसका फॉर्मूला अगर याद हो तो एक बार ए प्लस बी, एक बार ए माइनस बी, तो बस लगा दीजिए three x plus four y और three x minus four y. तो आपके जो nine x square minus sixteen y square था उसके फैक्टर बन गए three x plus four y और three x minus four y. उसके बाद इसका सेकेंड पार्ट देखिए, twenty five b square minus four, इसको हम कैसे करेंगे, फाइव बी का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर, तो a is five b, b is two, तो a square minus b square, एक बार ए प्लस बी और एक बार ए माइनस बी। तो फॉर्मूला अगर याद है तो आप इजीली इसको ब्रेक कर सकते हो।